Welcome बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्रमागत पूर्ण संख्याएं। पिछले वीडियो में हमने ganit kaksha 6 paath 2 पूर्ण संख्याओं के बारे में जाना था। आज हमें जो टॉपिक पढ़ना है वो हमारा टॉपिक है क्रमागत पूर्ण संख्याएं। तो चलिए हम अपने टॉपिक पे चलते हैं फटाफट से। देखिए ये हमारा टॉपिक है बच्चों, इसको हमें डिस्कस करना है। तो पहले हम बुक से पढ़ेंगे और साथ ही साथ एक एग्जाम्पल को हम अपने टीएलएम के साथ में समझेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। क्रमागत पूर्ण संख्याएं कह रहा है निम्नांकित संख्याओं के प्रत्येक समूह पर ध्यान दें। यहाँ पर कुछ संख्याओं के समूह दिए गए हैं, आपको उस पर ध्यान देना है बच्चों। तो देखिए पहली संख्या है दो तीन चार, दूसरी है सात आठ नौ और तीसरी है पंद्रह सत्रह बीस। ठीक है, अब यहाँ पे हमें ध्यान क्या देना है, प्रथम और द्वितीय समूह की संख्याएं बाएं से दाएं क्रमशः एक एक के अंतर से बढ़ रही हैं। कैसे, देखिए कैसे बढ़ रही हैं, तो इसको हम यहीं पे पहले देख लेते हैं। देखिए दो से तीन में दो प्लस वन यानी तीन हो गया। फिर तीन से चार जाना है तो तीन धन एक कर दिया हमने तो हम चार पे पहुंच गए। यही इनके कहने का मतलब है बच्चों। और यहाँ पे आप देखेंगे नेक्स्ट वाला हम देखेंगे तो देखिए सात में एक जोड़ा तो आठ, आठ में एक जोड़ा तो नौ। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ऐसा नहीं है। पंद्रह के में एक जोड़े तो सोलह आएगा, सत्रह नहीं आएगा। और सत्रह में आप एक जोड़े तो बीस नहीं आएगा, अट्ठारह आएगा। चलिए देखते हैं क्या कहते हैं। चलिए तीन से अधिक संख्याओं का एक अन्य समूह देख लेते हैं। आठ नौ दस ग्यारह बारह लेते हैं। इस समूह की संख्याओं की क्या विशेषता है? अब इन्होंने एक समूह ले लिया, इसकी क्या विशेषता है देखिए। कह रहा है इस समूह की संख्याएं भी क्रमशः एक एक के अंतर से बढ़ रही हैं। यानी इसमें हम प्लस वन प्लस वन करते जा रहे हैं और संख्याएं जो है हमारी वो आगे होती जा रही हैं। अभी हमने यहाँ पे देखा, देखिए आठ नौ दस ग्यारह और बारह, तो आठ में एक जोड़ेंगे तो नौ, नौ में एक जोड़ेंगे दस, दस में एक जोड़ेंगे ग्यारह और ग्यारह में एक जोड़ेंगे तो बारह आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। समूह में आगे आने वाली कोई भी संख्या अपने ठीक पहले की संख्या की उत्तरवर्ती संख्या है। उत्तरवर्ती और पूर्ववर्ती हम पहले पढ़ चुके हैं। यानी अगर आठ आया है तो अगली संख्या जो नौ है वो नौ आठ की उत्तरवर्ती संख्या है। कैसे? क्योंकि हमने आठ में प्लस वन किया तो हमें नौ मिला। इस कॉन्सेप्ट को हम पूरे अच्छे तरीके से समझ चुके हैं। चलिए आगे क्या कह रहा है, किसी समूह की इस विशेषता वाली सभी संख्याएं क्रमागत संख्याएं कहलाती हैं। यानी अगर कोई संख्या है जो प्लस वन प्लस वन करके बढ़ती जा रही है, क्रमशः उस जो संख्याओं का क्रम बना हुआ है वो अपनी उत्तरवर्ती संख्याओं से आगे बढ़ रही है, तो ऐसे समूह को हम क्रमागत संख्याओं का समूह कहते हैं।
देखिए, जब हम इसको तोड़ेंगे तो क्रम प्लस आगत, क्रम प्लस आगत, यानी क्रम से आने वाली, है ना? क्रम से आने वाली। क्रमागत का क्या अर्थ है बच्चों? क्रम से आने वाली। तो क्रम से आने वाली संख्याएँ कैसी होंगी? जैसे हम गिनती पढ़ते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच तो ये क्रम से आने वाली संख्याएँ हैं। तो आपको जानना चाहिए कि गिनती का निर्माण ही ऐसे ही हुआ था। पुराने जमाने में केवल टैली संख्याएँ खींची जाती थी, ऐसे one, two, three, four, five, six, तो केवल ऐसे ऐसे एक एक लाइन खींच देते थे, जिसके बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर्स में जानेंगे। जो संख्याएँ क्रम से आगे बढ़ती हैं, यानी हम plus one plus one plus one करते जाते हैं, तो ऐसी संख्याओं को हम क्रमागत संख्याएँ कहते हैं। देखिए, इस प्रकार प्रथम समूह एवं द्वितीय समूह की संख्याएँ दो, तीन, चार एवं सात, आठ, नौ भी क्रमागत संख्याएँ हैं। क्या उपयुक्त तृतीय समूह की संख्याएँ पंद्रह, सत्रह, बीस क्रमागत संख्याएँ हैं? तो अभी हमने पीछे देखा कि नहीं है, स्पष्टता नहीं, क्योंकि पंद्रह, सत्रह, बीस क्रमशः एक एक के अंतर से आगे नहीं बढ़ रही हैं। दूसरे शब्दों में सत्रह पंद्रह की अनुवर्ती नहीं है और बीस सत्रह की अनुवर्ती नहीं है। इसी प्रकार यदि तेरह, चौदह और पंद्रह ऐसी पूर्ण संख्याएँ हैं जो एक क्रम में हैं, ऐसी पूर्ण संख्याओं को क्रमागत पूर्ण संख्याएँ कहते हैं। दो क्रमागत पूर्ण संख्याओं का अंतर सदैव एक होता है। यदि दो क्रमागत पूर्ण संख्याएँ लिखी है, मान लीजिए पांच और छह लिखी है, तो दोनों का अंतर क्या होगा बच्चों? छह में से हम पांच घटाएंगे तो आएगा एक। तो यही कह रहा है यहाँ पे कि दो क्रमागत पूर्ण संख्याओं का अंतर सदैव एक होता है। नेक्स्ट हमसे कह रहा है कि सौ के ठीक पहले वाली दो क्रमागत पूर्ण संख्याएँ बताइए। सौ के ठीक पहले वाली कौन सी वाली बच्चों? सौ के ठीक पहले वाली, यानी सौ के पहले जो आती है वो वाली संख्या पूछ रहा है। तो हम कैसे पता करेंगे? पहले का बताना है हमें, तो सौ में से एक घटा दीजिए, आ गया निन्यानवे। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, अब हमारे पास निन्यानवे है, हम निन्यानवे में से एक घटा देंगे, हमारे पास आ गया अंठानवे। तो आंसर क्या हो जाएगा, सौ के ठीक पहले वाली दो क्रमागत पूर्ण संख्याएं हो जाएंगी निन्यानवे और अंठानवे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट कह रहा है एक सौ एक से प्रारंभ होने वाली चार क्रमागत संख्याएं बताइए। तो एक सौ एक से प्रारंभ होगी तो देखिए एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन और एक सौ चार। बहुत इजी है बच्चों। चलिए आगे देखते हैं, कह रहा है तीन क्रमागत संख्याएं तीन, चार और पांच लीजिए, पहली संख्या और तीसरी संख्या जोड़िए, योगफल का आधा कीजिए, उत्तर से बीच वाली संख्या की तुलना कीजिए। इस प्रश्न को बच्चों हम अपने टीएलएम की सहायता से हल करेंगे और खेल खेल में सीखेंगे कि इसका उत्तर क्या आने वाला है। चलिए चलते हैं अपने टीएलएम की तरफ। देखिए बच्चों, ये हमारा क्रमागत संख्याओं का टीएलएम है। इसमें हमसे कह रहा है कि पहली संख्या है तीन, दूसरी है चार और तीसरी है पांच। इसको हम निकाल भी सकते हैं x, x plus one और x plus two, यानी प्लस वन और प्लस टू करके निकाल सकते हैं क्रमागत संख्याओं को। चलिए उसके बाद इन्होंने हमसे कहा कि पहली संख्या और तीसरी संख्या को हमें जोड़ लेना है, तो हमने पहली और तीसरी संख्या को जोड़ लिया, तीन धन पांच, उत्तर क्या आया हमारा, देखिए आठ आया। अब आठ में इन्होंने कहा इसका आधा करिए, योगफल का आधा करिए, तो हमने योगफल का आधा करने के लिए दो से भाग दे दिया, तो आंसर हमारा क्या आ रहा है, आंसर हमारा आ गया चार। और आप ध्यान देंगे कि ये चार जो है, ये देखिए ये चार और ये चार सेम टू सेम है ना, तो यानी हमें बीच वाली संख्या प्राप्त हो जाती है। यदि हम तीन क्रमागत संख्याओं में पहली संख्या और तीसरी संख्या का योगफल करें, पुनः उसका आधा करें, तो हमें जो संख्या प्राप्त होती है वो बीच की संख्या यानी दूसरी संख्या होती है। देखिए तो इससे हमारा फॉर्मूला क्या बन के आता है, इससे हमारा फॉर्मूला बन के आता है कि दूसरी संख्या या बीच की संख्या हम कह सकते हैं कौन सी होगी तीन संख्याओं में, पहली संख्या प्लस तीसरी संख्या भाग देंगे दो से, ठीक है, यानी पहली संख्या और तीसरी संख्या का योगफल का आधा दूसरी संख्या होती है बच्चों। तो I hope आपको ये करने में बहुत मजा आया होगा। तो आप इस तरह से और भी एग्जाम्पल्स लेके अपने घर में सॉल्व करके देखें ताकि आपको और भी मजा आए। चलिए वापस से हम अपनी बुक पे चलते हैं बच्चों। आप पाएंगे कि तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में पहली और तीसरी संख्याओं के योगफल का आधा बीच की संख्या होती है। अभी हम अपने टीएलएम के माध्यम से खेल खेल में ये चीज सीख चुके हैं। चलिए आगे हम एक और एग्जाम्पल को सॉल्व करेंगे। कह रहा है कि तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में पहली और तीसरी का योगफल 40 है, तो संख्याएं ज्ञात करिए। इसको हम कैसे हल करते हैं, सबसे पहले हमने जो सीखा है हम उसको अप्लाई करेंगे, पहली और तीसरी संख्या का योगफल निकालेंगे। तो योगफल हमें यहाँ पे पहले से दिया है तो हम लिखेंगे 40। फिर हम क्या करेंगे, पहली और तीसरी संख्या के योगफल का आधा करेंगे, तो 40 भागा दो, आंसर आया 20। तो बीच की संख्या क्या हो गई, 20। तो बाकी संख्याएं क्या होंगी, 20 के पहले आने वाली संख्या 19, फिर 20 और 20 के बाद आने वाली संख्या 21। तो हमारा आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, 19, 20 और 21।
यहाँ पर बच्चों हमारा ये टॉपिक खत्म हो रहा है। अभ्यास दो ए को हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। इसके बाद हम देखेंगे, आप देख लीजिए थोड़ा सा, पूर्ण संख्याओं पर संक्रियाएं तथा गुणधर्म। तो हम एक एक दिन में एक एक गुणधर्म पे चर्चा करेंगे ताकि वीडियोस जो हैं वो बहुत लंबे ना हो। और अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं बच्चों तो इसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे आसानी से पढ़ सके। बच्चों पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।